Dear students, welcome back xpacademy.com जहां पर आप step by steps AutoCAD Urdu में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेसन में मैं आपको Join करने के बारे में बताऊंगा और एक्सप्लोड की कमांड के बारे में बताने जा रहा हूं। तो आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं अपना लेसन। AutoCAD के ऊपर डबल क्लिक कर दें, AutoCAD आपके पास आपका ओपन हो जाएगा। सबसे पहला काम हमेशा की तरह यू एन एंटर करें फॉर यूनिट्स के लिए, इंजीनियरिंग फिट्स और इंच ओके कर दें। डी एंटर कर दें फॉर डायमेंशंस के लिए, मॉडिफाइड के अंदर आ जाएं, इसको भी इंजीनियरिंग फिट्स और इंच ओके और क्लोज कर दें। अब व्यू के अंदर चले जाएं, डिस्प्ले यूसीएस आइकन को ओरिजिन कर दें। सबसे पहले डियर स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा Join मेरे पास कैसे यूज होता है। देखें मेरे पास लाइनें हैं, Join जो यूज होता है आपके पास, मैं मुख्तलिफ किस्म की दो लाइनें ले लेता हूँ। देखिए ये मैंने कुछ लाइनें ऐसे ले ली हैं और कुछ लाइनें मैं बिल्कुल फेड करके बिल्कुल सीधी सीधी अपने पास ले लेता हूँ। अब ये लाइन ऐसे है, ये इधर है, इधर है, इधर है, इधर को है, तो ये लाइनें देखें तो हर एक अलग अलग ये लाइनें हैं। अब मेरे पास ये जो लाइनें हैं वन टू थ्री फोर, क्योंकि ये मेरे पास एक ही डायरेक्शन के अंदर लाइनें हैं तो Join इनके ऊपर लगाता हूँ। मैं Join के ऊपर गया तो वो जो लाइनें मैंने सेलेक्ट करनी उनको मैंने सेलेक्ट किया और एंटर कर देता हूँ। अब देखें ये तमाम एक ही लाइन मेरे पास बन चुकी है। तो पहले ये मुख्तलिफ लाइनें थी, अब मेरे पास एक ही हो चुकी हैं, जबकि ये स्टिल नीचे मुख्तलिफ लाइनें हैं। Join के ऊपर आ जाएं, वन टू थ्री फोर फाइव। अब जैसे मैंने इसको एंटर किया तो देखें डियर स्टूडेंट्स, तो ये स्टिल मेरे पास Join नहीं हो पाई हैं। तो शो ये हुआ, Join आपके पास सिर्फ वो लाइनें होती हैं जिनकी डायरेक्शन सेम होगी। इसी तरह से जब आपके पास कोई ऑब्जेक्ट बना होता है, देखिए मेरे पास एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है, ब्लॉक बना हुआ है, मैं इसको अलग अलग करना चाहता हूँ, यानी कि इसको मैं हर एक लाइन को अलग अलग करना चाह रहा हूँ। देखें ये आपके पास एक क्लिक करें तो एक ही है, तो इसके लिए यूज किया जाता है एक्सप्लोड। एक्सप्लोड की जो शॉर्टकट है वो आपके पास एक्स है। एक्स अगर आप कीबोर्ड से एंटर करेंगे तो आपके पास एक्सप्लोड एक्टिव हो जाएगा। देखें जैसे एक्टिव हुआ तमाम चीज़ें इसने अपने पास अलग अलग करके हमें दे दी हैं। तो फिर देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, मैं एक्सप्लोड के ऊपर गया, जैसे मैंने इसको सेलेक्ट करके एक्सप्लोड लगाया तो ये मेरे पास एक्सप्लोड हो चुका है। अब आप क्लिक करें, हर चीज़ अलग अलग हो जाएगी। इसी तरह से मैंने आपको बताया आप सेलेक्ट करके एक्स एंटर कर सकते हैं। जैसे आप सेलेक्ट करके एक्स एंटर करेंगे तो फिर भी आपके पास ये तमाम चीज़ें आपके पास एक्सप्लोड होकर आपके सामने आ जाएंगी। वापस इसके ऊपर वापस आप इधर आ जाएं, फिर देखिएगा इसको सेलेक्ट किया और एक्स एंटर कर दें तो हर चीज़ आपके पास अलग हो जाएगी। तो डियर स्टूडेंट्स, ये मेरी कुछ मेंस कमांड्स थी। आज तक हमने जितना भी पढ़ा हमने अपनी मेंस कमांड्स के ऊपर पढ़ लिया। नेक्स्ट लेसन में हम लोग देखेंगे डायमेंशंस के ऊपर कैसे काम किया जाता है। तो मज़ीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट डॉट कॉम जहाँ पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको फ्री ऑनलाइन करवाए जाते हैं। एंड में एक टेस्ट लेने के बाद आपको xpacademy.com की तरफ से एक सर्टिफिकेट भी इशू किया जाता है, जो आपके बताए हुए एड्रेस के मुताबिक आपको टीसीएस के थ्रू भेज दिया जाएगा। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये भी, ये भी मैं आपको बताता चलूँ, अगर आपको इन वीडियोस की डीवीडीज़ चाहिए तो वो भी आप हमसे ले सकते हैं। उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं xpacademy@ymail.com या आप हमें कॉल कर सकते हैं zero three four three nine zero one seven seven nine पर। अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होते हैं। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।